महराश्च्रु पुलिस अधिनियम 2014 में कलम 22 के अनुसार सक्षम प्राधिकार्यों की मानिता से परिविक्षा धिनवधी पूरी के हुए भारतिय पुलिस सेवा के अधिकार्यों का तबादला किया गया है जिसमें चड़गाव पर पुलिस सधिक्षाग भाग के श्री नवटा के अब पूने शहर के आर्थी गुने शाखा के पुलिस उपायुकत होंगे वही नवी मुंबई के पुलिस उपायुक्त विशेश शाखा के सुरेश मेंगडे परिमंड़ एक नवी मुंबई के पुलिस उपायुक्त होंगे अपर पुलिस सदिक शक नाकपुर ग्रामिन के नूरुल हसन अब नाकपुर शहर के पुलिस उपायुक्त होंगे वही जालना के राख्यू पुलिस बल गट क्रमांक तीन के समादेशक अक्षेश शिंदे अब नाकपुर शहर के पुलिस उपायुक्त होंगे अमरावती के राख्यू पुलिस बल गट क्रमांक 9 के समादेशक लोहित मतानी नाकपुर शहर के पुलिस उपायुक्त के रूप में पदभार संभालेंगे वही लोहमार्ग पुने के पुलिस अधिक्षक दीपक साकुरे मानवी अधिकार सरक्षन नागपुर के पुलिस अधिक्षक होंगे वही राज्य गुप्तवार्ता विभाग मुंबई के उपायुक्ते संजर जाधव राज्य महमार्ग पुने के पुलिस अदिक्षक का पदभार संभालेंगे बदली आदिशाधिन हर्श पोद्दार का ताजराक्यू पुलिस बलगट क्रमांक नौ अमरावती के समाधिशक के रूप में तबादला किया गया है BS Crime India News के साथ जुड़े रहने के लिए यूटूब, वेबसाइट, ट्वीटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम पर वीडियो देख, लाइक, कमेंट और शेयर करें साथ ही यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News.com की एप्लिकेशन को डाउनलोड कर रोजाना तरजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे